हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूँ आप बहुत अच्छा कर रहे होंगे। SSC CGL का जो 2022 का एग्ज़ाम है वो दिसंबर में होने वाला है। एज you know 4 महीने का टाइम बचा हुआ है इस एग्ज़ाम को लेके। काफ़ी ज़्यादा वीडियोस मैं देख रहा हूँ जिसमें मेजरली इस चीज़ को लेके डिस्कशन हो रहा है कि क्या हम 4 महीने में एग्ज़ाम को क्रैक कर सकते हैं, क्या CGL एक फर्स्ट टाइम में पॉसिबल है। और ये जो कन्फ्यूजन है, ये सबसे बड़ा जो परेशानी पैदा करता है वो करता है फर्स्ट टाइमर को। अगर आप फर्स्ट टाइम SSC CGL का एग्ज़ाम दे रहे हो तो डेफिनेटली कहीं ना कहीं आपको परेशान करता है कि क्या 4 महीने में ये पॉसिबल है, क्या मैं फर्स्ट टाइम से अगर इसकी अभी से तैयारी करूँ तो क्या मैं CGL crack कर दूंगा। तो इस वीडियो में इन चीज़ों का आंसर दूंगा और ये एक डिफरेंट पर्सपेक्टिव में आपको इस वीडियो में दिखाने वाला हूँ कि कैसे क्या पॉसिबिलिटी है और क्या एक्चुअल में मार्केट में क्या सिनेरियो चल रहा है। देखो, नाई है ना, बार बार को आप पूछोगे कि मेरी हेयर कट आ रही है नहीं आ रही, तो डेफिनेटली आपको बोलेगा कि आपकी हेयर कट आ रही है, आपको ज़रूरत है बाल कटवाने की। सिमिलर सिचुएशन है कोचिंग्स के साथ। अगर कोचिंग पर्सपेक्टिव से आप देखोगे तो उसमें भी 2 डिवीजन आपको मिलेंगे। कोई क्रैश कोर्स बेच रहा है तो वो बोलेगा 3 महीने में पॉसिबल है, क्योंकि 3 महीने का ही क्रैश कोर्स वो करा रहा है। किसी को फुल टाइम कोर्स बेचना है तो वो बोलेगा कि 3 महीने में नहीं, आपको 1 साल कम से कम लगेगा CGL की तैयारी करने के लिए। तो ये तो हुई नाई की कहानी। इस पर्सपेक्टिव आपको नहीं देखना है, आपका पर्सपेक्टिव, आपको उसका पर्सपेक्टिव देखना है जो एक अनबाइस्ड आपको रिव्यू दे सकता है। और अनबाइस्ड रिव्यू में मैं आपको चीज़ें बता देता हूँ कि इसका क्लियर कट आंसर नहीं है। इस वीडियो में आपको एक अच्छे से चीज़ें एक्सप्लेन करूंगा, जो भी आपके दिमाग में कंफ्यूजन है वो सारे बाहर हो जाएंगे। इस वीडियो को इसलिए एंड तक देखना। देखो, आपको पता है SSC CGL 2022 का जो रिक्रूटमेंट है वो एक गोल्डन चांस है। 2-3 कारण है इसके। एक तो लगभग ये लास्ट वाला CGL माना जा रहा है। इसके बाद there are chances कि CET आ जाएगा, मतलब 90% चांसेस है CET आने के। इसके अलावा इस बार वैकेंसी ज़्यादा होने वाली है। बहुत एडवांस में आपको नोटिफिकेशन का डेट दे दिया गया है कि इस दिन नोटिफिकेशन आएगा, इस दिन प्रीलिम्स का एग्जाम होगा, इस महीने में प्रीलिम्स का एग्जाम होगा। तीसरी चीज़, जो CHSL की PSA की वैकेंसी है अब CGL में आने वाली है, तो 2-3 हज़ार मिनिमम वैकेंसी वहाँ से बढ़ जाएगी, तो मतलब 10,000 प्लस वैकेंसी है। कई सारे रीजन्स हैं इसके जिसकी वजह से ये गोल्डन चांस माना जा रहा है। अब इसमें आपको लास्ट के 3-4 महीने में आपको तैयारी करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए, इस पर डिस्कशन करते हैं और किस बच्चे का सिलेक्शन 100% होने वाला है वो इस वीडियो में आपको बताऊंगा। अब आगे बढ़ने से पहले मैं आपको टेक्स्ट बुक के मॉक टेस्ट के बारे में बता देता हूँ। टेक्स्ट बुक आपको जैसे पता है SSC में लीडिंग प्रोवाइडर है मॉक टेस्ट का। आप टेक्स्ट बुक के मॉक लगा सकते हैं। मैंने भी अपनी प्रिपरेशन के दौरान टेक्स्ट बुक के मॉक लगाए थे। One of the best content और क्वेश्चंस आपको मिलेंगे वो टेक्स्ट बुक के उस पर मिलेंगे। अभी करंटली ऑफर चल रहा है, लिमिटेड टाइम ऑफर, आप वो ले सकते हैं। स्क्रीन पे आपको डिटेल दिख रही होगी। मेरा Coupon Code यूज कर सकते हैं TRUE, जिसमें आपको डिस्काउंट मिलेगा और ये ऑफर 8 अगस्त तक है, तो आप जल्दी से जल्दी इसका फायदा उठा सकते हैं। टेक्स्ट बुक के मॉक टेस्ट के बारे में मैं बता दूँ तो one of the best mock test आपको SSC में प्रोवाइड कराएगा। जो रिलेवेंट कंटेंट है, जो एग्जाम पैटर्न के आधार पर मॉक टेस्ट देते हैं, वो टेक्स्ट बुक का और टेक्स्ट बुक के मॉक टेस्ट के बारे में बताऊं तो one of the best relevant content जो होता है, जो SSC के एग्जाम पैटर्न के नियर बाई होता है, मतलब मोस्ट रेप्लिकेट जिसको करता है SSC के एग्जाम पैटर्न को, टेक्स्ट बुक के मॉक टेस्ट होते हैं। आप आंख बंद करके भी इसको ले सकते हैं। अब आगे बढ़ते हैं। देखो, इन चीज़ों को मैं 3 कैटेगरी में बांटूंगा कि एक्चुअल में कौन SSC का एग्जाम क्लियर कर जा रहा है और कौन है जो इस भावना में, इस मतलब धारणा में रह जाता है कि 3 महीने 4 महीने में कौन एग्जाम करेक्ट कर रहा है एक्चुअल में। इसको मैं बताऊं कि 3-4 महीने में कौन करेक्ट कर पा रहा है। देखो, SSC का जो प्रिपरेशन कर रहे हैं एस्पिरेंट्स, उसको 3-4 कैटेगरी में आप बांट सकते हैं। मेजर कैटेगरी वो है जो अभी जैसे नोटिफिकेशन आया, देखा है कि आपको तैयारी करनी है, 3-4 महीने आपके पास हैं, लेकिन आपको कुछ भी बेसिक नॉलेज नहीं है, आप तैयारी में कूद गए। ये ऐसा तबका है लोगों का जो सबसे डिफिकल्ट होता है समझना, सबसे डिफिकल्ट होता है इनको समझाना भी। ये सबसे मतलब इजीली टारगेटेड होता है कोचिंग के लिए भी या किसी और के लिए भी, जो मतलब आपको ज़्यादा कुछ पता नहीं है SSC के बारे में, आप जो भी सुनोगे यूट्यूब पे देखोगे वो चीज़ें बिलीव कर लो। इसके बारे में सबसे ज़्यादा डिस्कशन करेंगे। इससे पहले मैं 2 कैटेगरी आपको और बता दूँ। एक दूसरी कैटेगरी वो है जिसका बेसिक क्लियर होता है। कई लोग होते हैं जिनके जैसे इंग्लिश अच्छी है, मैथ्स अच्छी है, और फिर वो एग्जाम देने के लिए बैठते हैं, तो उनको शायद थोड़ा सा टाइम कम लगता है। वे दूसरा तबका है। और तीसरा तबका वो है जो सबसे ज़्यादा इसमें एग्जाम को निकाल जाता है, वो है जिसने तैयारी कर रखी है, 1-2 अटेम्प्ट दे रखे हैं, मेंस निकाल रखा है, फाइनल लिस्ट में नाम नहीं आया उनका, फिर से दे रहे हैं। और चौथा तबका वो है जो सिलेक्टेड है फिर भी SSC का एग्जाम दे रहे हैं। The very first thing और जो सबसे बड़ा हमारा इस वीडियो का डिस्कशन है वो है पहला तबका जो बिल्कुल कुछ नहीं आता और 3-4 महीने में क्या SSC का एग्जाम पॉसिबल। अभी नया है, उसको पता भी नहीं है SSC की फुल फॉर्म भी अभी जस्ट पता चली है, वीडियोस देखने स्टार्ट करे उसने, क्या उसके लिए 4 महीने में पॉसिबल है? तो मेरा जो डायरेक्ट आंसर है नहीं है पॉसिबल। बट सब्जेक्टिव आंसर मैं इसमें ये बोलूँ कि उसको थोड़ा बेसिक क्लियर है तो मेरा आंसर हो जाएगा यस। अगर आपके थोड़ी बहुत भी बेसिक क्लियर है, आपको इंग्लिश में मतलब पता है, ग्रामर थोड़ी बहुत पता है, बेसिक पता है, एक्सेप्शंस नहीं पता है आपको, that is okay. Maths आपको आती है थोड़ी बहुत, आप कैलकुलेशन में कहीं अटकते नहीं हो, ऐसा नहीं है कि जस्ट तुम ह्यूमैनिटी बैकग्राउंड से हो और आपको कुछ भी नहीं पता है, अभी आप सीख रहे हो, आपको पता है 11th 12th की मैथ्स आती है आपको, थोड़ी बहुत ट्रिगोनोमेट्री अलजेब्रा आती है आपको, तो आपके लिए 101% 4 महीने में पॉसिबल है। कंडीशन में आपको थोड़ा वो आना चाहिए। मैं क्यों बता रहा हूँ ये चीज़, देखो 4 महीने आपको प्रीलिम्स के में मिल गए। प्रीलिम्स का स्कोर एक हद तक मैटर करता है। अगर आप 140 के आसपास स्कोर लाते हो और 125 130 कट ऑफ जाती है, you are in safe hand. उसके बाद आपको 3 महीने मेंस के मिलेंगे, मतलब टोटल 7 महीने का प्रिपरेशन टाइम आपको मिल गया थर्ड ईयर के लिए। उसके बाद बाकी का प्रोसेस है उसका टाइम आप गिनो, मतलब लगभग 1 साल ये एग्जाम खींचेगा।
आपको सिर्फ एज ऑफ now prelims पे फोकस करना पड़ेगा। 4 महीने अगर आप फुल डेडिकेशन के साथ, फुल कंडीशन भी फुल मेहनत करते हो, फुल डेडिकेशन आप दिखाते हो और एक राइट स्ट्रेटजी आप फॉलो करते हो। राइट, देखो स्ट्रेटजी बहुत है, मतलब इंटरनेट पे आप देखोगे 100 टॉपर की स्ट्रेटजी मिल जाएंगी, बट इसमें आपके 10-5 टॉपर की स्ट्रेटजी देख के आप आपके लिए क्या फिट कर रहा है वो राइट स्ट्रेटजी होती है। मैंने बोल दिया रात को मैं 10 घंटे पढ़ता हूँ, रात में फुल नाइट स्टडी कर सकता हूँ, बट आप वो हो जो 10 बजे सो जाते हो रात को, तो आपके लिए राइट स्ट्रेटजी नहीं है। तो मैं आपको डिफ्रेंशिएट करना सिखा रहा हूँ, what is best for you is the right strategy. आप क्या फॉलो कर सकते हो वो आपके लिए राइट स्ट्रेटजी है। तो अगर आप राइट स्ट्रेटजी फॉलो करते हो और एटलीस्ट 10 घंटे 10 आवर आप लास्ट के 4 महीने देते हो तो 101% आप सीजीएल का एग्जाम निकाल सकते हो। That is only for prelims, आप प्रीलिम्स निकाल सकते हो, that is by. उसके बाद आपको मेंस का अलग से स्कोर चाहिए, टीयर 3 का अलग से प्रिपरेशन चाहिए, बट उसके लिए आपको टाइम फ्रेम भी अलग मिल रहा है। ऐसा नहीं बोल रहा कि पूरा ही 4 महीने में आप कंप्लीट कर लोगे, नहीं। जैसे आप प्रीलिम्स निकाल लो 4 महीने में, उसके बाद 2-3 महीने आपके मेंस के मिलेंगे, फिर आपको टीयर 3 और बाकी का जो सीपीटी वगैरह टेस्ट वगैरह का टेस्ट होगा उसके लिए भी डिफरेंट टाइम मिल रहा है, तो आप कर सकते हैं। लेकिन आपको बिल्कुल नहीं पता है, कुछ भी नहीं पता है अभी तो यार, रीजनिंग में कुछ नहीं आता है, मैथ्स में कुछ नहीं आता है, इंग्लिश भी आपकी बहुत ही बेसिक है, हिंदी मीडियम के कई स्टूडेंट के साथ दिक्कत होती है, बहुत बेसिक इंग्लिश होती है, और फिर आप ये बोलो कि मैं 4 महीने में एग्जाम निकाल दूँ, तो मेरा कहने का तात्पर्य ये है, not to demoralise you, but थोड़ा सा डिफिकल्ट है आपके लिए। तो ये आप, मैं क्यों बना रहा हूँ वीडियो, मैं थोड़ा सा आपको क्लैरिटी देने के लिए कि जैसे अभी मार्केट में रश आएगा एकदम से कि लोग ब्लाइंडली कोचिंग ज्वाइन कर लेंगे कि 4 महीने में मुझे तो अभी क्रैक करना है, बट ये आप डिसाइड कर लो कि कहाँ स्टैंड करते हो आप, 2-3 कैटेगरी जो मैं बताई उसमें। अगर आपको लगता है कि आपके थोड़े बहुत बेसिक क्लियर है, गो फॉर it, नहीं तो पूरा एक प्रॉपर 1 साल का स्ट्रेटेजी बनाओ। अगर otherwise you can go for crash course और आप कर सकते हो सीजीएल। इतना इस वीडियो में ये कंफ्यूजन जो आ रहे हैं आपके, तो वो थोड़ा सा मुझे लगा कि आपकी क्लैरिटी आपको देनी चाहिए। This is all in this video guys, thank you, thanks for watching.